मुहमत दानिश से किया जज नेहा का करने फ्लर्ट और बोलने लगी नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल बॉलेवोड जमेला में सोनी टिवी के सिंगिंग रियल्टी शो इंडियन आइडल सीजन बारा में अभी चल रहा है थेयर्टर राउंड यानि कि ओडिशन राउंड का दूसरा चरण दर्शकों को सबसे ज़्यादा किसी शो का जो पार्ट अच्छा लगता है उनमें सबसे पहला है ओडिशन तो दूसरा है किसी खास एपिसोड में बॉलेवोड सेलेबरिटी का महमान बन कर आना खेर अभी तो फिलाल कोई सेलेबरिटी आने नहीं वाला पर हम यहाँ बात करेंगे ओडिशन राउंड में हो रही मस्ती के बारे में जजेज को ओडिशन में कई तरह के फ्लैवर देखने को मिलते हैं कोई अपनी हरकतों से सबको हसाता है तो किसी के संगर्ष की कहाणी हमें भावुक भी कर जाती है किसी के संगिंग ज़बरदस्त होती है तो किसी की संगिंग हमें कॉमेडि लगती है पर इस बार आटिशन राउंड में कुछ ऐसा हुआ जो देखने लायक था मंच पर आये मुहम्मद दानिश दानिश शुरू से ही एक हीरो या सेलेब्रिटी बनना चाहते थे और हूब हूब उसी तरह टशन में उन्होंने स्टेज पर एंट्री ली जिसे देखकर नेहा ककर्ड उनसे फ्लर्ट करने लग जाती है और कहती है दानिश आज तो आप एकदम हीरो लग रहे है दानिश इतना सुनते ही शर्मा जाते हैं और थैंक्यू मेम बोलते हैं उसके बाद दानिश की परफॉर्मेंस ने भी सभी को प्रभावित किया इस परफॉर्मेंस को देखकर लगता है कि वो आगे टॉप चौड़ा के लिए अपनी जगत जरूर बना लेंगे आपकी राय क्या कहती है हमें नीचे कमेंट वॉक्स में लिखकर जरूर बताएं शुक्रिया